Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग चर्चा करने वाले हैं Bihar ITI third round counselling के बारे में। Bihar ITI third round counselling के मैं इस सेशन में सभी Doubt को क्लियर करने वाला हूं। जैसे कि आपका जो काउंसलिंग पहले दोस्तों बताया गया था विभाग की ओर से कि थर्ड राउंड का जो काउंसलिंग होगा वह ऑनलाइन होगा, लेकिन आपका जो आप काउंसलिंग होगा वो ऑफलाइन होगा। तो देखिए, ऑफलाइन होगा तो बहुत सारे स्टूडेंट को, कैंडिडेट को प्रॉब्लम हो रही है कि जो ऑफलाइन फॉर्म होगा वह कैसे भरना है, किस किस को भरना है, कौन कौन भर सकते हैं, क्या प्रोसेस है भरने का। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आज आपका जो थर्ड राउंड काउंसलिंग होगा ऑफलाइन, तो ऑफलाइन के लिए जो Online Willingness Form भरना है वह कैसे भरना है, कौन कौन Online Willingness Form को भर सकते हैं, ऑनलाइन विलिंगनेस का जो फॉर्म है दोस्तों थर्ड राउंड के लिए उसका लास्ट डेट क्या है, कब से कब तक लास्ट डेट है, ठीक है। और साथ ही हम लोग देखेंगे कि ऑफलाइन जो आपका काउंसलिंग होगा वह कहाँ पे होगा, किस प्लेस पे होगा और किस डेट को आपका होगा, किस और कौन-कौन से जो एडमिशन है थर्ड राउंड में ले सकते हैं। जिन्होंने फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड में ऑनलाइन काउंसलिंग करा था वो थर्ड राउंड का Online Willingness Form भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, इसके रिगार्डिंग सभी कुछ हम लोग देखने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही बेल आइकन दबा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने इसका ऑफिशियल जो पेज है इसको डाउनलोड करके रखा है पीडीएफ को। तो चलिए सभी आपका जो Doubt है उसको मैं क्लियर कर दूं। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं, हालांकि ये इससे पहले वाले वीडियो में आ चुका है कि देखिए फ्रेंड, तृतीय काउंसलिंग दिनांक तेईस तारीख से आपका शुरू हो जाएगा, जो कि ऑफलाइन आयोजित किया जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे जो आपका जो ऑफलाइन काउंसलिंग होगा उसका वेन्यू कहाँ पे होगा, पटना में कहाँ पे होगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, उक्त तृतीय काउंसलिंग में भाग लेने हेतु iticat 2019 में सम्मिलित सभी पात्रता प्राप्त अभ्यर्थी, चाहे वे पूर्व की ऑनलाइन काउंसलिंग के आधार पर नामांकित हो या ना हो, सभी से ऑनलाइन विलिंगनेस मांगा गया है। तो कैसे भरना ये हम लोग देखेंगे। तो कल से स्टार्ट हो चुका है दोस्तों Online Willingness Form, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसका पीडीएफ को डाउनलोड करके रखा है, इसका आपको तीन नंबर में आ जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं परिषद के वेबसाइट जो है B C C board dot Bihar dot G O V dot in के होम पेज पे आपको चले आना है। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तब देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जाके willingness for I T I C A T दो हज़ार उन्नीस third round offline counselling के प्रावधान के अनुसार निर्देशित जगह पे iticat 2019 का अपना रोल नंबर एवं जन्म तिथि डालकर मेधा क्रम की आप पहले तो जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद आपको देखिए फ्रेंड, कंडिका वन में उल्लेखित काउंसलिंग में सम्मिलित होना चाहते हैं, अगर आप थर्ड राउंड में मतलब काउंसलिंग में शामिल होना चाहते हैं तो सबमिट your willingness पर बटन दबाकर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे उसके बाद आपको उसका प्रिंट आउट निकालना होगा, जिसमें कोटिवार मेधा क्रम एवं ऑप्शन सॉरी ऑप्शन आईडी जो है अंकित होगा। उस प्रिंट को आपको काउंसलिंग के समय लेके आना अनिवार्य है। अब देखिए काउंसलिंग आपका कब होगा, लास्ट डेट क्या होगा उसका, तो सभी कुछ देखने वाले हैं, ठीक है। फिर फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको पूरा जो आपके Doubt है क्लियर हो जाएंगे। फिर यहाँ पे देख सकते हैं ख में, यानी कि उपरोक्त कंडिका तीन क में उल्लेखित प्रक्रिया अनुसार उपरोक्त काउंसलिंग में सम्मिलित होने के लिए दिनांक पाँच ग्यारह से लेके बारह ग्यारह तक, मतलब कि कल से 12 तारीख तक आप लोग Online Willingness Form को सबमिट करना होगा। अब देखिए विलिंगनेस को ऑनलाइन सबमिट कर अपना जिला और कोटिवार मेधाक्रम एवं ऑप्शन आईडी प्राप्त कर लेना होगा, अथवा वो दावा खो देंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड कब आपका होगा, मतलब कि ऑफलाइन काउंसलिंग कब होगा, तो यहाँ डायरेक्टली लिखा गया है कि उपलब्ध रिक्तियों पर पुनर्आवंटन नामांकन हेतु साक्षात्कार काउंसलिंग कार्यक्रम दिनांक पंद्रह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को परिषद वेबसाइट समाचार पत्रों के माध्यम से दे दिया जाएगा। ऑनलाइन विलिंगनेस देने वाले अभ्यर्थी दिनांक पंद्रह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किए जाने वाले कार्यक्रम के अनुसार ही काउंसलिंग हेतु जो परिषद है यहाँ पे हवाई मतलब कहाँ पे देख सकते हैं फिर आईएएस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट पटना चौदह में उपस्थित होंगे। तो पंद्रह तारीख को आपको समाचार के माध्यम से, न्यूज़पेपर के माध्यम से या official website जो है इस पर आपको मिल जाएगा। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग जैसे ही अपडेट आएगा आपको अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये Doubt आपका क्लियर हो गया कि आपका काउंसलिंग कहाँ पे होगा, कब होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड, यहाँ देख सकते हैं कि पात्रता प्राप्त एवं निर्धारित तिथि तक उपरोक्त काउंसलिंग में भाग लेने हेतु ऑनलाइन विलिंगनेस सबमिट करने वाले पात्रता प्राप्त अभ्यर्थियों में से आवश्यकता अनुसार उम्मीदवारों को उपरोक्त कंडिका चार के अनुसार तृतीय काउंसलिंग साक्षात्कार कार्यक्रम में भाग लेने के लिए जिला अनुसार कोटिवार सम्मिलित किया जाएगा, ठीक है। वे अपने कोटिवार काउंसलिंग तिथि, तिथियों एवं समय साक्षात्कार में उपस्थित हो, अन्यथा वैसे आ, मतलब कि उम्मीदवार को, को जो काउंसलिंग में फिर से ये सम्मिलित नहीं किया जाएगा। आवंटन और जो नामांकन हेतु दावा है वह खो सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कैसे आपको करना है फ्रेंड, मैंने कल भी बताया था, मैं आज फिर से बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड एक और बात कि फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड जिन्होंने ऑनलाइन काउंसलिंग किया था वो अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते थर्ड राउंड के लिए, तो इसके रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन दी गई है। वैसे अभ्यर्थी जो आईटीआई सीएटी 2019 की प्रथम एवं द्वितीय चक्र की ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से किसी संस्थान में नामांकित है और संस्थान व्यवसाय में परिवर्तित चाहते हैं तो दिनांक पाँच से लेकर बारह की अवधि में तृतीय काउंसलिंग हेतु Online Willingness Form करेंगे। उनके लिए संबंधित संस्थान के एससीवीटी कार्यक्रम की अद्यतन उपलब्धि रिक्ति के विरुद्ध री अलॉटमेंट सुविधा दी जाएगी, ठीक है फ्रेंड। तो आपने देखा अब क्या क्या लेके जाना होगा, किन किन दस्तावेज को आपको लेके जाना होगा। मैट्रिक या समकक्ष परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र, मूल अंक पत्र, मूल औपबंधिक प्रमाण पत्र, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता प्रवेश पत्र का मूल यानी कि एडमिट कार्ड तथा उसमें फोटोग्राफ अंकित होना चाहिए। और तो यहाँ पे हमने देखा फ्रेंड कि कैसे आपको Online Willingness Form को भी भरना, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में इसका मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड ये तो दूसरा कुछ है, मैं इसका लिंक दे दूंगा कैसे आपको Willingness Form को भरना है। तो डायरेक्टली स्टेप यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ देख सकते हैं, उल्लेखित कार्यक्रम में सम्मिलित होना चाहते हैं तो सबमिट योर विलिंगनेस पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको उसका प्रिंट आउट निकाल लेना होगा। ओके फ्रेंड्स, तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो मैं आपको अगले वीडियो में करके दिखाऊंगा अगर प्रॉब्लम होता है तो। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। इसके रिगार्डिंग कोई आपको Doubt और भी है तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके Doubt को क्लियर करने की कोशिश करूँगा।